पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
नमस्कार, Bharat Live देख रहे हैं आप। बिहार में सरकार बदल गई है, लेकिन सरकार का अभी कहा जा सकता है कि फ्लोर टेस्ट होना बाकी है। देखिए, इसलिए कह रहे हैं क्योंकि बिहार में मंत्रिमंडल का विस्तार नहीं हो पाया है। जो स्थितियां मची हुई हैं बीजेपी और जदयू के बीच में, उन स्थितियों में कई मंत्रालय को भारतीय जनता पार्टी अपने पास रखना चाहती है। नीतीश कुमार इसके लिए राजी नहीं हो रहे हैं। 10 तारीख को विधानसभा का सत्र शुरू होगा, लेकिन उससे पहले ये कहा जा रहा है कि बिहार में पॉलिटिकल जो ड्रामा है वो शांत नहीं हो सकता है और जिसको लेकर के काफी तनातनी की स्थितियां मची हुई हैं। तो इधर झारखंड में भी काफी चर्चाएं चल रही हैं। झारखंड में पॉलिटिकल ड्रामा शुरू हो चुका है। सभी विधायकों को चार्टेड प्लेन से हैदराबाद भेजा जा रहा है और जो बिहार है, बिहार के पॉलिटिकल क्राइसिस के बाद झारखंड में भारतीय जनता पार्टी का नजर पड़ चुका है। ऑपरेशन लोटस किसी भी वक्त महाराष्ट्र वाला वो कर सकता है और इसके लिए हेमंत सोरेन काफी परेशान हैं। भाजपा के बाद भाजपा का बिहार के बाद झारखंड में फोकस हो गया है। पस्सा पासा पलटने की पूरी तैयारी है। चलिए बाबा से जानते हैं, हमारे साथ फोन लाइन पर बाबा जुड़ चुके हैं। बाबा, भारतीय जनता पार्टी की निगाहें अब झारखंड में जा टिकी हैं, क्या ऑपरेशन लोटस की पूरी तैयारी की जा रही है क्या झारखंड में?
देखिए रत्नेश, बिहार और झारखंड में बहुत ज्यादा अंतर नहीं है, दोनों पहले एक हुआ करते थे। 2000 में जब बंटवारा हुआ उसके बाद से झारखंड कभी भी स्थिर नहीं रहा। हालांकि 2000 से 2005 तक पहली बार जब सरकार बनी तो भारतीय जनता पार्टी बहुमत में थी और भारतीय जनता पार्टी ने ऐसे सरकार को चलाया।
हाँ।
बाबूलाल मरांडी इसके सर, सर, सरकार के मुखिया बने थे और मुख्यमंत्री के रूप में किए। जब 2005 में हुआ तो शिबू सोरेन जो हैं उनका पदार्पण तो पहले हो चुका था, उन्हीं के कहा जा रहा था कि प्रयासों का फल था कि झारखंड बिहार से अलग हुआ। हालांकि लालू प्रसाद ने कहा था कि मेरी लाश पे ही झारखंड बन सकता है, लेकिन खैर भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने झारखंड को अलग कर दिया। और उसके बाद से जब चुनाव हुआ, जो संवैधानिक चुनाव हुआ 2005 में, उसमें शिबू सोरेन जीत करके आए। उसके बाद से फिर ये सरकार बीच में ही गिरी 2005 से 2009 के बीच में अर्जुन मुंडा इसमें फिर से भारतीय जनता पार्टी के सरकार बने। लेकिन झारखंड की एक सबसे बड़ी जो बात है वो ये रही है कि 2005 से 2009 के बीच में जो सरकार चल रही थी उसमें बड़ा अजीबोगरीब एक फैसला हुआ था।
जी। जी। हम्म। जी।
बीजेपी की सरकार चल रही थी, जैसा कि मैंने पहले ही बताया, अर्जुन मुंडा सरकार के हिस्सा थे।
हम्म। जी।
लेकिन अचानक से 18 सितंबर 2006 को फ्लोर टेस्ट होता है और उस फ्लोर टेस्ट में भारतीय जनता पार्टी की सरकार गिर जाती है।
हम्म। जी।
होता क्या है, उसके बदले में अब लोकतंत्र की सबसे बड़ी खूबसूरती या सबसे बड़ी विडंबना आप कह लीजिए कि एक निर्दलीय को मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठाया जाता है।
जी। हाँ।
मधु कोड़ा मुख्यमंत्री बनते हैं।
तीन निर्दलीय विधायकों का उनको समर्थन प्राप्त होता है और झारखंड मुक्ति मोर्चा कांग्रेस पूरी तरह से समर्थन कर देती है।
जी।
ये इतिहास इसलिए मैंने बताया कि ये इतिहास कई बार दोहराया जा चुका है झारखंड में।
जी।
बेरासी सीटों वाले जिसमें से इक्यासी चुन करके जीत कर चुन कर आते हैं और एक मनोनीत होते हैं।
जी।
तो ऐसी स्थिति में जो 43 विधायकों की ज़रूरत होती है बहुमत के लिए, उस बहुमत को पूरा करने में पूरी तरह से सक्षम अभी वर्तमान जो महागठबंधन की सरकार वहाँ है।
जी। जी, जी।
झारखंड मुक्ति मोर्चा के उनतीस विधायक हैं, कांग्रेस के सत्रह हैं, आरजेडी के एक हैं, सीपीआईएमएल के एक हैं।
जी।
ये 48 की संख्या पूरी करते हैं।
जी।
अगर एक विधायक को घटा भी दिया जाए, जिस तरह से आपने देखा कि हेमंत सोरेन की गिरफ्तारी हो गई है, बहुत सारी बातें चल रही थी और झारखंड में जो राजनीतिक संकट पैदा हो गया था, उस संकट से निपटने के लिए भारतीय जनता पार्टी लगातार दबाव बना रही थी।
हुँ। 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 जी।
आपने जैसा कि बताया भी कि चार्टर प्लेन की भी व्यवस्था कर दी गई है और रांची से हैदराबाद या बेंगलोर ले जाने की तैयारी चल रही है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
अब आप समझ सकते हैं कि इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी।
हुँ।
बिहार में सरकार गिरी, नीतीश कुमार ने स्वेच्छा से भारतीय जनता पार्टी को आग्रह किया और उनके साथ फिर से एक बार जो 2020 में सरकार को वोट दिया था बिहार की जनता ने, वो सरकार फिर से बहाल हो गई।
जी। हुँ। जी। जी।
बीच में नीतीश कुमार करीब सत्रह महीने तक महागठबंधन के साथ रहे। अब जो वर्तमान परिस्थिति बनी है, उसमें मनी लॉन्ड्रिंग केस में जो ईडी और सीबीआई का विभिन्न तरह की जाँच चल रही थी, उसमें हेमंत सोरेन की गिरफ्तारी भी हो गई है।
हुँ। जी।
वर्तमान जो परिस्थिति बनी है, वो आखिर ऐसा क्यों किया जा रहा है? तो झारखंड में दोनों ही खेमे को, एनडीए को भी और महागठबंधन को भी, ऐसा लगता है कि सरकार बनाने और बहुमत साबित करने से आपको पता ही है कि चंपाई सोरेन को दो दिन पहले ही जो कहा जा रहा था कि हेमंत सोरेन गायब हो गए हैं, आए अचानक से 31 तारीख को मीटिंग हुई और उसी समय काफ़ी हंगामे के बीच चंपाई सोरेन, जिन्हें झारखंड का टाइगर भी कहा जाता है, इनको इन, इन इनको नेता बना दिया गया और नेता बनने के बाद अब जो 48 का बहुमत है ये तो इनके पास है, लेकिन ये सरकार बचेगी या नहीं बचेगी, ये एक संशय की स्थिति इसलिए पैदा हो गई है कि कांग्रेस के जो सत्रह विधायक हैं उनमें से अधिकांश को कहा जा रहा है कि कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी अपने पाले में लाने के लिए पूरी तैयारी शुरू कर चुकी है।
जी। हुँ। जी, जी, जी। जी। हुँ। हुँ।
तो वहीं चंपई सोरेन के बनने के बाद जो झारखंड मुक्ति मोर्चा में कई लोग ये पाले हुए थे अपने मन में कि उन्हें मुख्यमंत्री बनाया जा सकता है।
जी, जी, जी।
आपको याद होगा कि जो हेमंत सोरेन उनकी पत्नी को भी बनाने की बात हुई थी तो उनके घर में ही हंगामा हो गया था, उनकी भाभी ने ही इस पर विरोध कर दिया था, ये भी बातें पब्लिक डोमेन में आई थी।
हुँ। जी। जी। जी।
अब जो वर्तमान परिस्थिति बनी है, उसमें चंपई सोरेन, कांग्रेस के आलमगीर और प्रदीप यादव, सत्यानंद भोक्ता, विनोद सिंह सीपीआईएमएल के हैं। इन सभी ने लिख करके दे दिया है कि हम पूरी तरह से सक्षम है सरकार बनाने के लिए और हमारे नेता चंपई सोरेन है।
जी।
राज्यपाल से मुलाकात भी हो गई है, लेकिन अब पूरी तरह से आप समझ सकते हैं कि गेंद जो है राज्यपाल के हाथ में आ गई है।
हुँ। जी।
इस 48 विधायकों का समर्थन का चिट्ठी तो दिया गया है, लेकिन इससे पहले एक बड़े खेल की उम्मीद की जा रही है और कहा यह जा रहा है जिस तरह से बिहार में सरकार बदली है और बिहार की सरकार बदलने के बाद 10 तारीख का इंतजार हो रहा है कि क्या होगा बहुमत में, उसी तरह से अब ये सरकार भी झारखंड की उसी स्टेज में पहुंच गई है।
बिल्कुल।
और यहाँ भारतीय जनता पार्टी के जो 26 विधायक हैं उनके साथ एजेएसयू, आजसू का तीन विधायक है, एनसीपी का एक है और निर्दलीय दो उनके साथ खड़े हैं।
हुँ।
ये संख्या मिलाकर के हो जाती है जो बत्तीस की, जिसमें ग्यारह बहुमत से कम होते हैं।
जी।
तो आप समझ सकते हैं कि ग्यारह विधायकों को का जुगाड़ करना भारतीय जनता पार्टी के लिए बहुत बड़ी बात नहीं होगी, क्योंकि आना है लोकसभा का भी चुनाव और उनतीस में से जो विधायक हैं उनमें जेएमएम के उनके बीच भी काफी भीतर ही भीतर एक दूसरे से रस्साकसी चल रही है।
हुँ, हुँ, हुँ।
तो कांग्रेस में भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको इस बात का लालच हो या ललसा हो कि वो अब मंत्रिमंडल में शामिल हो सकते हैं।
हुँ। जी।
ऐसी स्थिति में भारतीय जनता पार्टी अगर कोई बड़ा खेल कर दे तो इसमें अतिशयोक्ति नहीं होगी। यही कारण है कि चार्टर प्लेन को बुलाया गया है।
भार भारतीय जनता जी, भारतीय जनता पार्टी के जो निशिकांत दुबे हैं, वो ये कहते हैं कि अ, व- हमारे पास 18 विधायक जो हैं वो कम हैं। ये भी संभावनाएँ जताई जा रही हैं कि अगर उन सभी विधायकों को जो चार्टर्ड प्लेन से भेजा जा रहा है, उनके फ़ोन अगर बंद होते हैं, तो समझिए वो झ- सरकार बच जाएगी।
जी। जी।
अगर फ़ोन चालू हैं, तो समझिए कि भारतीय जनता पार्टी के मैसेज और फ़ोन जो है लगातार उनके कॉल लगातार होते रहेंगे।
जी।
तो शायद ऐसी स्थिति में सरकार टूट जाएगी और चार्टर्ड प्लेन में ही सब कुछ भारतीय जनता पार्टी सेट कर लेगी।
बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। और भारतीय जनता पार्टी के लिए एक जो झारखंड है, हालांकि झारखंड की सभी सीटों पे लोकसभा का चुनाव जीती हुई है, अब जो वर्तमान परिस्थिति बनी है उस परिस्थिति में विधानसभा भी अगर जीत जाए, क्योंकि विधानसभा के भी चुनाव संभवतः अगले ही कुछ महीनों में होना है, तो ऐसी स्थिति में आप समझ सकते हैं कि झारखंड भी एक सॉफ्ट टारगेट हो सकता है।
जी। हुँ। जी, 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 बिल्कुल।
हालांकि छोटा राज्य है, लेकिन बिहार से सटे होने का, और जो हम बार बार ये कह रहे थे रत्नेश, आपको याद होगा कि नीतीश कुमार अगर आईएनडीआईए गठबंधन में रहते हैं तो एक सौ छिहत्तर सीटों पे नीतीश कुमार काफी इन्फ्लुएंस कर सकते हैं।
जी। हुँ।
उसमें झारखंड का भी सीट था, चौदह सीट जो झारखंड के हैं लोकसभा के।
हुँ, जी।
अब तो भारतीय जनता पार्टी के खेमे में ही आ गए हैं नीतीश, तो आप समझ सकते हैं कि झारखंड में भी जो लगातार नीतीश कुमार प्रयास कर रहे थे उसका फायदा भी लोकसभा और विधानसभा में दोनों में मिल सकता है भारतीय जनता पार्टी को।
बिल्कुल, चलिए तो देखिए बिहार के बाद झारखंड पर निगाहें भारतीय जनता पार्टी की दौड़ गई हैं और इस वक़्त जो स्थितियाँ उत्पन्न हुई हैं, सभी विधायकों को भेजा जा रहा है। नज़रें हमारी भी लगी हैं भारत Bharat Live की खबरों पर।
आपकी नज़रें होनी चाहिए। झारखंड से एक एक अपडेट लगातार हम आपको बताएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह बिहार के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।